Hello everyone, welcome to abhimanu IAS. As all of you know that कि यूपीएससी के नोटिफिकेशन आ चुका है and we have very less time in our prelims exam. तो प्रीलिम्स का एग्जाम पास है, सभी को पता है कि दो एग्जाम्स के लिए आपने प्रिपेयर करना है प्रीलिम्स में, GS paper 1 and 2। Okay, GS paper 1 के लिए तो आई होप सभी ने प्रिपेयर सिलेबस कर रखा है, इवन मेंस तक के लिए सिलेबस प्रिपेयर कर रखा है। बट जो सेकंड पेपर है सी सेट, उसके लिए अभी काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की है, और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिनको ये लग रहा है कि हाँ जी आ, कुछ तो मैंने प्रिपेयर कर रखा है, सिलेबस मेरा प्रिपेयर है, बट प्रैक्टिस नहीं शुरू करी है, ठीक है। और इवन कुछ स्टूडेंट्स तो ऐसे ही है, वो कहते हैं कि हाँ जी लास्ट में प्रिपेयर कर लेंगे, बट मैं आप लोगों को बता दूँ कि लास्ट के अंदर बेटा लास्ट ही रह जाता है। So I will suggest you कि हाँ अभी से अपने सी सेट के एग्जाम के लिए आप प्रिपरेशन शुरू कर दो। तो अभिपीडिया, yes, that is online portal of abhimanu IAS, is providing you a crash course, जिसके अंदर आप 60 डेज के अंदर अपने सी सेट के एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर सकते हो, और बिल्कुल ही इजी तरीके से, ठीक है, इजीली आप अपने एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर सकते हो और आप इजीली क्वालिफाई कर सकते हो एग्जाम को। तो उसके लिए देखिए करना क्या है आपने, this is our website that is abhipedia dot abhimanu dot com, abhipedia dot abhimanu dot com. अब यहाँ पे आपने चूज एग्जाम जब आप करते हो तो उस केस के अंदर यहाँ पे आप देख रहे हो, यस सभी एग्जाम्स के लिए हम प्रिपेयर करवा रहे हैं। अगर आपको यूपीएससी सिविल सर्विस के, के अंदर जीएस के कोई सब्जेक्ट चेक करना है, in that case you will go for first one, and if for CSAT then you will go for here CSAT. Okay, जब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि सी सेट का आपका यहाँ पे सब जोन ओपन हो गया, यहाँ पे आप देखिए, हाँ जी, सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है, वीडियो कोर्सेज अवेलेबल है, टेस्ट कोर्सेज अवेलेबल है, माइक्रो वर्सेस अवेलेबल। अब हम बात करें कि 60 डेज में मैंने प्रिपेयर करना है तो कैसे। अब एक तो ये हो गया कि हाँ मैं एक एक topic important topic find out करूं एंड then, then हम माइक्रो वर्सेस से उसको प्रोवाइड प्रिपेयर कर ले उन उन टॉपिक्स को। अब कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं कि वो कहते हैं कि हाँ अगर मुझे सारा एक जगह ही प्रॉपर मिल रहा है, in that case why should I go for a single single topic, ठीक है ना, और वो भी आ, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप और मिनिमम टाइम के अंदर मैं कर पा रहा हूँ, मिनिमम फीस के अंदर, है ना। तो आपको उसके लिए जाना चाहोगे तो उसके लिए हमने करना क्या है, आपको वीडियो कोर्सेज पे जाना। You have both the options, micro versus as well as crash course. अभी आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाली जो स्पेशल crash Course है, अभिपीडिया के स्पेशल crash Course को हम डिस्कस करेंगे। और थिंग is what कि हाँ जैसे कुछ स्टूडेंट्स ने crash Course ले भी रखा है तो उसको करना कैसे है, सो that कि आप कम टाइम में कर पाओ और गुड रिजल्ट्स आपको मिले। अब यहाँ पे देखिए, this is the वीडियो कोर्सेज, और वीडियो कोर्सेज में भी आपको काफी कोर्सेज यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। आपको जाना है crash Course पे, yes this is the special crash course. अब यहाँ पे आप देखो, हाँ जी, जो अपकमिंग वीडियोस है वो यहाँ पे मेंशन हो रही है। आपको जाना है सब्जेक्ट वाइज पे, सब्जेक्ट वाइज पे। अब यहाँ पे आप देख रहे हो क्या है, math and mental ability, Logical Reasoning and English. अब यहाँ पे जो सब्जेक्ट्स हैं आप यहाँ पे देख रहे हो कि हाँ काफी कम कम लेक्चर्स हैं, 39 लेक्चर्स सिर्फ मैथ्स के हैं, ठीक है, 19 लेक्चर्स आपको Logical Reasoning के मिल रहे हैं और इंग्लिश के तो सिर्फ 6 लेक्चर ही हम प्रोवाइड कर रहे हैं। तो अब उस केस के अंदर मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे उन उन टॉपिक्स को हमने लिया है जिनमें से मैक्सिमम पेपर आता है, मीन्स कि आपका 80% कवरेज यहाँ से हो जाएगी, 80% कवरेज हो जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल पार्टनरशिप का एक टॉपिक है, ठीक है, अब पार्टनरशिप से पिछले पूरे 10 सालों में कोई क्वेश्चन नहीं आया एग्जाम के अंदर, then why should we go for that, उसके लिए हम 2 दिन क्यों खराब करें, समझ रहे हो ना बात। सेम वे जैसे सिंप्लीफिकेशन से कोई क्वेश्चन नहीं आया, लास्ट 7 ईयर से कोई क्वेश्चन नहीं मिल रहा, we can skip that part. Compound interest का कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा, we can skip that part, okay. तो यहाँ पे हमने उन पर्टिकुलर टॉपिक्स को रखा है जिसमें से हर बार एग्जाम के अंदर आपको क्वेश्चंस मिल रहे हैं, और जिन टॉपिक्स के अंदर से एग्जाम में क्वेश्चन आ रहे हैं उन टॉपिक्स को पूरा डीप में आपको कराया है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें नंबर सिस्टम की, ठीक है, अब हमें पता है कि नंबर सिस्टम्स के अंदर से 10 टू 15 क्वेश्चंस एग्जाम में मिल जाते हैं, दैट मीन्स व्हाट, यस, पूरा 25 से 35 मार्क्स तक का जो पेपर है वो सिर्फ इस पार्ट से आता है। तो क्यों ना हम इस पार्ट को अच्छे से कर लें, है ना। तो अब यहाँ पे आप देखोगे कि हर एक लेक्चर काफी अच्छे से ऑर्गेनाइज किया गया है। जैसे यहाँ पे नंबर सिस्टम पार्ट 1, एक लेक्चर अभी हम आपके साथ में डिस्कस करते हैं, डेमो गिवन है यहाँ पे, आप डेमो पे जाओगे, वॉच वीडियो रिकॉर्डिंग। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो पर्टिकुलर लेक्चर है, ठीक है, अब इस लेक्चर के साथ में यस यहाँ पे बिल्कुल जीरो लेवल से आपको पॉइंट डिस्कस किया, क्योंकि जो क्वेश्चंस आते हैं ना एग्जाम के अंदर, क्वेश्चन टफ क्वेश्चंस नहीं आते, टफ क्वेश्चंस नहीं आते। मैं ये कहूंगी कि सीसेट का पेपर टफ नहीं होता, बट लॉजिकल होता है। दैट मीन्स कि अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है, अगर आपके छोटे छोटे पॉइंट्स क्लियर है तो आप इजीली कर लेते हो, ठीक है। तो यहाँ पे एक एक पॉइंट को क्लियर किया है, साथ में ही हर एक लेक्चर के साथ में पीडीएफ अटैच करी है, सो that कि आपको ये पता चल जाए कि इस क्लास के अंदर क्या काम कराया गया है, जो टीचर ने पढ़ाया है। अब यहाँ पे जो मैंने यहाँ पे डिस्कस किया इस क्लास के अंदर, जब मैं करा रही हूँ उस टाइम पे आपको इजी लग रहा होगा, बट मैं कहती हूँ कि उसको आपने एक बार खुद से भी करना है, यस, पीडीएफ अटैच है, एक बार खुद से भी आपने ट्राई करना है। पीडीएफ ओपन करेंगे और हर एक क्वेश्चन को अपने हाथ से एक बार करना है। It will take near about 15 minutes, क्योंकि एक बार आप वीडियो चेक कर चुके हो तो मोर देन 15 मिनट्स लगना नहीं है इसके अंदर आपका, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सारा का सारा जो भी क्लास के अंदर डिस्कस किया गया है सारा यहाँ पे आपके पास में अवेलेबल है, ठीक है। तो इस तरह से उसको आप एक बार खुद से करोगे। मैं कहती हूँ कि 3 बार आपने गो थ्रू होना है। फर्स्ट टाइम जब आप वीडियो वॉच कर रहे हो, सेकेंड टाइम जब आप एक बार पीडीएफ के थ्रू उसको गो थ्रू कर रहे हो, it will take half time, and third time जब आप रिवीजन कर रहे हो। ओके, यस। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हो हर एक लेक्चर के साथ में टेस्ट भी अटैच है कि जो आज क्लास के अंदर काम हुआ वो कितना समझ आया। टेस्ट सभी ने अटेम्प्ट करना है, टेस्ट सभी ने अटेम्प्ट करना है। ओके, यस। जो भी स्टूडेंट्स व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं बेटा ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी गिवन है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, स्टार्ट करोगे टेस्ट को और यहाँ पे आपको जैसे ये टेस्ट मिल रहा है, ठीक है। अब जो भी टेस्ट है वो टाइमर के साथ यहाँ पे आपको मिल रहा है। अब जब आप टेस्ट अटेम्प्ट करते हो, टेस्ट अटेम्प्ट करते हो, इन दैट केस जब आप टेस्ट को सबमिट करोगे तो विद फुल सॉल्यूशन, हाँ जी, विद द फुल सॉल्यूशन वो आपको मिल जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये हो गया, हमने टेस्ट को सबमिट किया, आपने पूरा करना है टेस्ट को। अभी जस्ट मैं आप लोगों को समझा रही हूँ कि करना है। यहाँ पे आप अपना फीडबैक दोगे टेस्ट के रिगार्डिंग। सबमिट किया हमने और सबमिट करने के बाद में आपको रिव्यू मिलेगा कि यस, यहाँ पे जैसे यही था, हमने एक क्वेश्चन अटेम्प्ट किया, वो क्वेश्चन हमारा करेक्ट है तो हमारे 2 नंबर आए हैं। अब यहाँ पे आपको अगर रिव्यू करना है रिव्यू कर सकते हो आप, ठीक है। अब ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी गिवन है, डिटेल सॉल्यूशन आपके पास अवेलेबल है। अगर फिर भी अगर आपको कोई इश्यू आता है, देखो हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन यहाँ पे आपके पास में अवेलेबल है। अगर फिर भी कोई इश्यू आता है, ठीक है, या आपको कुछ समझ नहीं आ रहा, इन दैट केस आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे सबमिट एरर। सबमिट एरर कब करना है, जब आपको लग रहा है कि हाँ क्वेश्चन कहीं पे कुछ रॉन्ग है, हम करेक्ट हैं, in that case we will discuss it with you. Okay, secondly, हाँ जी, ये तो पॉइंट हो गया टेस्ट का। दूसरा जो पॉइंट है कि हाँ जी ये जो लेक्चर्स हैं ये तो ऑलरेडी हो चुके हैं, now if we have some doubt then what we will do, यही पॉइंट आता है सभी के माइंड में। तो मैं कहती हूँ बेटा डाउट्स तो रखने ही नहीं है, अगर एक डाउट पेपर में लेके चले गए ना तो वही आपको मार्ग ला देगा, ठीक है ना। तो इसलिए हमने डाउट्स तो रखने नहीं है। यहाँ पे हर एक लेक्चर के नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लेटेस्ट डिस्कस का कॉलम बना हुआ है, ठीक है। जैसे यहीं पे स्टूडेंट्स ने यहाँ पे लिखा हुआ ना, please explain question number 10 again, या कोई भी इशू अगर आता है आपको किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर, आप यहाँ पे लेटेस्ट डिस्कस कॉलम में उसको मेंशन करोगे, वो मेल ऑटोमेटिकली मेरे पास आ जाएगी।
and then I will clear your doubt. अब वो डाउट जैसे भी या तो आपका मैं चाहे यूट्यूब पे क्लियर करूं, जैसे कि ये है आपका, या फिर आपका अगर डाउट यहीं पे क्लियर हो पाया तो मैं यहीं पे क्लियर करूंगी, ठीक है। या फिर आप यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डाल सकते हो कि व्हाट्सएप के थ्रू मैं आपका डाउट क्लियर कर सकूं, but I will try my level best कि हाँ आपका डाउट क्लियर किया जाए। बिकॉज छोटे छोटे अगर हम लूप्स होल हर एक टॉपिक में छोड़ते चले जाते हैं तो बेटा बड़ा होल बन जाता है और उसमें ही हम गिर जाते हैं, ठीक है। तो हर एक टॉपिक को अच्छे से प्रिपेयर करना, कोई doubt, yes let us discuss column है यहाँ पे आपके पास फॉर प्रैक्टिस, पीडीएफ है में क्वेश्चंस अवेलेबल है, टेस्ट है। इसके अलावा फिर भी कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं वो कहते हैं कि नहीं हमें तो अभी भी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की जरूरत है, वो क्योंकि हर एक को अपना पता होता है। तो यहाँ पे आप देखो 515 क्वेश्चंस मिल रहे हैं आपको प्रैक्टिस के लिए, सिंगल एक टॉपिक से नंबर सिस्टम से 515 क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं प्रैक्टिस के लिए। But I will suggest starting में नहीं करने आपने ये क्वेश्चंस, पहले टॉपिक को पूरा कंप्लीट करो, ठीक है। अब जैसे ये टॉपिक है आपका कंप्लीट हो गया, मान लो ये लेक्चर हम करते हैं, ठीक है। टॉपिक के अंदर क्या है, नंबर सिस्टम पार्ट 1 2 3, क्योंकि नंबर सिस्टम काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो इसमें हमने मैक्सिमम लेक्चर्स प्रोवाइड किए आप लोगों को, ठीक है। 6 लेक्चर्स है, 6 लेक्चर्स में आपके सारे कंसेप्ट्स क्लियर किए गए और उसके बाद में आप देख रहे हो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं। Yes, number system 1, number system 2, number system 3, okay, number system 4, ये सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, ओके। इसके अलावा फिर दूसरा जो टॉपिक है वो शुरू हो गया और उसके बाद में लेक्चर और उसके बाद में अगेन, हाँ जी, आप देख रहे हो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। तो आप देखो कि वो पर्टिकुलर टॉपिक आपका कितना अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। और फिर भी कोई डाउट आता है तो डाउट के लिए मैंने आप लोगों को बता दिया, बट करना स्टेप बाय स्टेप है। अब ये यहाँ पे भी जो नंबर सिस्टम है उसके बाद में प्रैक्टिस क्वेश्चंस की जब आपने प्रैक्टिस करनी है, जो 500 क्वेश्चंस अवेलेबल हैं, कैसे करोगे? After completing the topic, okay. तो इस तरह से आप इसको अवेल कर सकते हो। अब सेम वे ये हो गया आपके पास में क्वांट, उसके बाद में Logical Reasoning. यस, जब आप Logical Reasoning में देखते हो तो हमें पता है जैसे डायरेक्शन सेंस है, हर बार आपको क्वेश्चन मिलता है direction sense, okay. Same way order and ranking, syllogism, means वो वो टॉपिक्स हमने कवर किए जिससे हर बार आपको क्वेश्चन मिलता है एग्जाम के अंदर। पहले टॉपिक वाला करना, उसके बाद में जो प्रीवियस ईयर वाला लेक्चर है उसको आपने बाद में अटेंड करना है, okay. With previous year lectures as well as the class lecture, सभी के साथ में टेस्ट अवेलेबल है, तो इससे आपकी और भी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाती है। टेस्ट सभी ने करने हैं और वो जो टेस्ट है उनके अंदर भी एक और बात कहूँ, जब आप इस पर्टिकुलर कोर्स को कर रहे हो तो उस टाइम पे सभी स्टूडेंट्स ने नोट्स साथ में बनाने, जो भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको मिलते हैं, ठीक है, उनको आप नोट डाउन कर लोगे। जो क्वेश्चंस आपको टिपिकल लगते हैं, ट्रिकी लगते हैं, उन क्वेश्चंस को भी आप नोट डाउन कर लोगे, सो दैट कि जब आप एग्जाम में जाते हो तो उसकी रिवीजन करके जाओ।
ओके, इस तरह से आप देखो इस पर्टिकुलर कोर्स को आप देख सकते हो। सेम वे यहाँ पे इंग्लिश के हैं कुछ लेक्चर्स। इसके अंदर मेनली हमने उन पर्टिकुलर सेक्शंस को ही कवर किया है, जैसे कि आपको पता है कि हाँ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन मिलता है आपको, है ना, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन मिलता है। तो यहाँ पे जैसे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, इसके जो पर्टिकुलर जो टिप्स हैं सॉल्व करने के, कंक्लूजन कैसे फाइंड आउट करना है, इन्फ्रेंस कैसे फाइंड आउट करना है, टोन ऑफ पैसेज आप कैसे फाइंड आउट करोगे, जस्ट वही। उसके बाद में आप देख सकते हो कि यहाँ पे भी, यहाँ पे भी हर एक लेक्चर के साथ में, यस, मेनली क्या होता है बेटा, प्रैक्टिस। 1295 क्वेश्चंस अवेलेबल है प्रैक्टिस के लिए, तो यहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। क्लियर? तो इस तरह से आप देख सकते हो कि सारे का सारा कोर्स प्रॉपरली डिजाइन किया, जिसके अंदर आपको कम टाइम के अंदर आप अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हो। क्लियर? हाँ जी, अगर आपके माइंड में कोई भी डाउट है माइनर सा, कोई भी क्यूरी है, in that case you will comment in the comment section. Okay, अब जब आप इस कोर्स पे जा रहे हो तो यहाँ पे आपको, हम्म, yes, this is the course ना, जैसे यहाँ पे ही है। अगर आपको लगता है कि नहीं आपने आ, कुछ क्यूरीज है जो कि आपकी बात करने से क्लियर हो जाएगी, in that case you can put your mobile number over here. Okay, और उसके बाद में अगर आप चाहते हो कि आपसे बात करे कोई यहाँ से abhimanu से, in that case call me. अगर आपको व्हाट्सएप के थ्रू डिस्कस करना है देन व्हाट्सएप पे आप क्लिक कर दो, then somebody from abhimanu IAS will talk to you. Okay, हाँ जी, सो आई होप सभी को क्लियर है कि कैसे हम प्रिपेयर कर लेंगे 60 डेज के अंदर। अब आप 1 टू 2 लेक्चर्स डेली कर सकते हो, it's up to you, but मैं आपको कहूँगी कि ज़्यादा नहीं करना है एक दिन के अंदर, क्योंकि हम पहले लेक्चर कर रहे हैं, उसके बाद में उस पर्टिकुलर का टेस्ट कर रहे हैं, उसकी पीडीएफ को एक बार कर रहे हैं, तो उसी में ही टाइम लग जाएगा। क्योंकि ऐसा है कि अगर हम एकदम से ज़्यादा करेंगे तो उसको डाइजेस्ट करना मुश्किल हो जाएगा, आप भूल जाओगे। बट अगर स्लो स्लो प्रॉपरली तैयार करते हो, इन दैट केस आपका अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। Okay, so students, it was all for today. Thank you so much. जो भी स्टूडेंट्स इस कोर्स को अवेल करना चाहता है वो अवेल कर सकता है। सो, बने रहिए abhimanu IAS के साथ। Best of luck.